नमस्कार, Prabhasakshi पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे Ponniyin Selvan एक कब और कैसे शुरू हुआ चोलों का युग, जाने विश्व की सबसे पुरानी वंश की खास बातें। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, ताकि हर रोज आप ऐसे इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सके। Ponniyin Selvan एक की भारी सफलता के बाद मणिरत्नम के निर्देशन में बनी फिल्म पी एस टू रिलीज हो चुकी है। Ponniyin Selvan के निर्माताओं ने अब पीरियोडिक मूवी का एक महत्वपूर्ण वीडियो भी जारी कर दिया था। पहले भाग के लिए एंट्री वॉइस देने वाले कमल हासन अगली कड़ी के लिए भी ऐसा किया है। उन्होंने कहा है कि सीक्वल इस बात पर ध्यान केंद्रित करेगा कि कैसे पांड्या आदित्य करिकलन से बदला लेते हैं और कैसे अरुण मोजी वर्मन चोल साम्राज्य पर शासन करने की शपथ लेते हैं। पहला भाग Ponniyin Selvan 1955 के कल्कि कृष्णमूर्ति द्वारा इसी नाम से लिखे गए उपन्यास Ponniyin Selvan पर आधारित है। चोल सम्राट सुंदर चोल अस्वस्थ रहते हैं। उनका बड़ा बेटा आदित्य करिकलन राष्ट्रकूटों से मुकाबला करता नजर आता है, जबकि छोटे बेटे अरुल मोरी वर्मन सिंघल द्वीप पर युद्ध लड़ता दिखाया जाता है। वहीं राजा की बेटी राजकुमारी कुंदवई पिता के साथ राज्य के षड्यंत्रों से निपटने में जुटी नजर आती हैं। हम हमेशा से जानते हैं कि भारत विविधताओं से भरी संस्कृति का देश रहा है। यहाँ कई सभ्यता और संस्कृति का विकास हुआ, नष्ट भी हो गए। मौर्य, गुप्त, मुगल, लेकिन इनके अलावा कुछ और भी गौरवशाली साम्राज्य की कहानियां कहीं दबी सी रह गई। दक्षिण भारत में छठी और सातवीं सदी के बीच बहुत ही शक्तिशाली साम्राज्य का उदय हुआ। उनमें सबसे महत्वपूर्ण पल्लव और पांड्या आते हैं, जो आधुनिक तमिलनाडु पर राज करते थे। आधुनिक केरल में चेर थे और चालुक्य महाराष्ट्र या दक्कन पर राज करते थे। चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय ने ही हर्ष को हराया था और उसे दक्कन की और अपने राज्य का प्रसार नहीं करने दिया था। इनमें पल्लव और पांड्या जैसे शासकों के पास शक्तिशाली नौसेना थी। उन्होंने दक्षिण पूर्व एशिया के देशों और चीन के साथ आर्थिक, धार्मिक, सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अपनी शक्तिशाली नौसेना के बल पर उन्होंने श्रीलंका पर आक्रमण कर दिया। उसके कुछ भागों पर कुछ समय तक शासन भी किया है। चोल वंश के गौरव, भगवान शिव के परम भक्त महावीर महाराज राजराज प्रथम। आज हम आपको इतिहास के उससे पिछले हिस्से की यात्रा करवाएंगे जिसके नक्षत्र और तारों पर महाराज राजराज प्रथम और उनके यशस्वी पुत्र राजेंद्र राज प्रथम की गौरव गाथाएं अंकित हैं। हमने इस कहानी के दो भागों में विभाजित किया है। पहले भाग में आपको बताएंगे कि कब और कैसे शुरू हुआ था चोलों का युग। तो आपको बताते हैं कि आखिर ये कैसे शुरू हुआ था।
कुछ शताब्दियों तक मुख्य राजनीति से ओझल होने के बाद 850 ईस्वी में विजयालय नाम के शासक ने चोलों को फिर से महत्वपूर्ण बना दिया, जो अब तक पल्लवों के सामंत बनकर शासन कर रहे थे। विजयालय का नाती परांतक प्रथम ने पाण्ड्य शासन के मदुरा को जीतकर दक्षिण भारत का सिरमौर शासक बन गया। पल्लवों का शासन भी अंतिम रूप से खत्म कर दिया था। फिर भी अभी दक्कन वाले महाराष्ट्र में राष्ट्रकूट और मैसूर में गंग शासकों का बोलबाला बना रहा। फिर कुछ दशकों में आता है चोल राजा राजराज महान, सबसे शक्तिशाली चोल राजा जिसने लंका विजय शुरू किया। लंका में चोल राज्य बनाया, मालदीव को भी जीता। नौसेना के वर्चस्व का एक नया युग चल पड़ा जिसमें सबसे भारी थे चोल। इनमें राष्ट्रकूटों, गंगों और पश्चिमी तट और आंध्रा के चालुक्यों को भी हराया। उपाधि थी चोल मार्तंड चोलेंद्र सिंह। कैसे हुआ विस्तार? चोल साम्राज्य वर्तमान तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक के कुछ हिस्सों में फैला हुआ था। चोलों के उत्थान और पतन की अवधि के दौरान देखने को मिला। इस क्षेत्र में अन्य शक्तिशाली राजवंश भी आए और गए, जैसे दक्कन के राष्ट्रकूट जिन्होंने चोलों को हराया और आंध्र प्रदेश के चालुक्य, जिस क्षेत्र में चोलों ने अक्सर लड़ाई की थी। राजवंश की स्थापना राजा विजयालय ने की थी, जिसे इतिहासकार सतीश चंद्र ने the history of medieval era पुस्तक में पल्लवों के सामंत के रूप में वर्णित किया है। दिग्गजों के बीच इस क्षेत्र के एक अपेक्षाकृत मामूली खिलाड़ी होने के बावजूद विजयालय ने एक ऐसे राजवंश की नींव रखी जिसने दक्षिण भारत के एक हिस्से पर शासन किया। चोलों के अधीन समाज। चोल वंश की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक इसकी नौसैनिक शक्ति थी, जिसने उन्हें अपनी विजय में मलेशिया और इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीपों तक जाने की अनुमति दी। चंद्र लिखते हैं कि प्रभुत्व ऐसा था कि कुछ समय के लिए बंगाल की खाड़ी को चोल झील में बदल दिया गया था। उन्होंने कहा कि चोलों के व्यापारी समूहों के साथ मजबूत संबंध थे और इससे उन्हें प्रभावशाली नौसैनिक अभियान चलाने की अनुमति मिली। इतिहासकार अनिरुद्ध कनिसेटी का कहना है कि नवीं और दसवीं शताब्दी तक की अवधि एक हिंसक समय था, जहां राज्य अक्सर एक दूसरे से युद्ध करते थे। उत्तराधिकार युद्ध स्वाभाविक थे और यह पीएसआई पर फोकस है, जो राष्ट्रकूटों द्वारा चोलों को पराजित करने के बाद के समय में सेट किया गया था। कनिसेटी ने कहा, मंथन के बाद की अवधि थी, लेकिन इसके साथ सांस्कृतिक बहिष्कार भी था। कला और साहित्य का विकास। राजराजा चोल के शासनकाल में दक्षिण भारत में कला और साहित्य का विकास हुआ। तमिल कवियों अप्पार, सांबंदर और सुंदरार के प्रसिद्ध कार्यों को संकलित किया गया और थिरुमुराई नामक एक संकलन में मिला दिया गया। राजराजन चोल के पास एक समर्पित सेना थी, जबकि उससे पहले के अन्य शासकों के पास एक भी नहीं थी। यही कारण था कि जब भी आवश्यकता होती थी वे एक सेना इकट्ठा कर लेते थे। तो आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और विषयों पर देंगे जानकारी। तब तक जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।